So hey guys, welcome to study skill success. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से NTA Abhyas की इस क्वेश्चन सीरीज़ में, जिसके ट्वेल्थ सेशन हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। सॉरी, इलेवन सेशन ऑलरेडी हम कल कंप्लीट कर चुके हैं। ये आज का हमारा ट्वेल्थ सेशन है। इलेवन सेशन की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके उन वीडियोस को आप जरूर देखिएगा। फिलहाल शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। एंड आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक मोटिवेशन कोट है जो कि मैं आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। Never forget why you started. होता क्या है ना कि हमें जो बनना है उसके लिए हम अपना जितना एफर्ट हो सके उतना एफर्ट लेके चलते हैं, हम अपना हंड्रेड परसेंट दे के चलते हैं, लेकिन बीच में कुछ ऐसी कंडीशंस आती है जिसकी वजह से अपना हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट क्या, हम अपना फिफ्टी परसेंट भी नहीं दे पाते। एक छोटी सी चीज़ की वजह से हम डाइवर्ट होते रहते हैं, फिर चाहे वह समाज की बुराइयां हो या फिर कुछ भी हो, एनीथिंग कुछ भी। लेकिन आपको उस टाइम क्या करना है, आपको ये सोचना है कि मैं जिसके लिए हंड्रेड परसेंट अपना देता आ रहा हूँ, जो आगे मुझे मिलने वाला है वो मैंने स्टार्ट क्यों किया था। अगर आपको ये पता है कि इसके स्टार्ट करने के पीछे का रीज़न क्या है तो आप कभी भी उस चीज़ से डाइवर्ट नहीं होंगे। तो इसी मोटिवेशनल थॉट के साथ बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपने पहले क्वेश्चन को। Then आपका पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि वह तकनीक जिसमें शुक्राणुओं की एक लंबी अवधि के लिए संग्रहित किया जाता है वह कौन सी है। एक technique in which sperm are stored for a long duration is incubator, निम्नताप परीक्षण, अतिहिमीकरण या फिर ऑल ऑफ these. Then इसके पीछे का जो राइट आंसर है, इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, निम्न ताप परीक्षण। ठीक है, अब निम्न ताप परीक्षण जो होता है वो कितना होता है, तो वो होता है minus one ninety six degree centigrade. Minus one ninety six degree centigrade को हम निम्न ताप परीक्षण कहते हैं। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। एक अणु जो एक अनुवांशिक पदार्थ के रूप में कार्य करता है निम्न मानदंडों को पूरा करना चाहिए सिवाय। A molecule that acts as a genetic material must fulfil the following criteria except. तो उसको पूरा जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करना चाहिए सिवाय एक को छोड़कर। अब वो एक कौन सा है वो आपको बताना है। नंबर ए दिया गया है, यह संरचनात्मक और रासायनिक रूप से अस्थायी होना चाहिए। It should be structurally and chemically unstable. लेकिन ये बिल्कुल ही गलत होगा। वह पदार्थ जो अनुवांशिक पदार्थ के रूप में कार्य कर सकता है ठीक है, एक्ट कर सकता है मॉलिक्यूल जो जेनेटिक मटेरियल के रूप में, उसे संरचनात्मक और रासायनिक दोनों रूप से, स्ट्रक्चरली और केमिकली दोनों रूप से अनस्टेबल नहीं बल्कि स्टेबल होना चाहिए। यह इतना स्टेबल होना चाहिए कि जीवन चक्र के जितने भी चरण हैं, जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं, आयु या फिर जीव की शरीर क्रिया विज्ञान में परिवर्तन के साथ साथ ये परिवर्तित नहीं होना चाहिए, मतलब उसको स्टेबल रहना चाहिए, फिर कंडीशन चाहे भी कैसी हो। तो ये हमारा बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। बिल्कुल हमारे मोटिवेशनल कोड की तरह, चाहे सिचुएशन कैसी हो, हमें फोकस रहना है अपने लक्ष्य के प्रति। हम जो सोच के चले हैं, हम एमबीबीएस जो ले, लेके चले हैं उसके प्रति बिल्कुल हमें स्टेबल रहना है। तो यही कंडीशन इस क्वेश्चन पे भी लागू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुक्राणु की गतिशीलता को बाधित करने के लिए कौन सा गर्भ निरोधक खनिज आयन का स्राव करता है? Which of the contraceptive release mineral ions to inhibit the mortality of a sperm? Condom, copper T, सहेली या फिर नॉरप्लांट। तो ऑप्शन नंबर बी जो है कॉपर टी, ये बिल्कुल राइट होगा। क्यों? क्योंकि कॉपर आयन जो होते हैं वो शुक्राणुओं के लिए विषाक्त होते हैं और इसकी गतिशीलता को जो है वो रोक देते हैं, जिससे क्या होता है कि ये अंडे को निषेचित नहीं कर पाता। तो copper T option number B हमारा बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लैक प्रचोलक में दमनकारी द्वारा कौन सा प्रोटीन नियंत्रित नहीं होता है? In lac operon which protein is not regulated by the repressor repressor. तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट होगा, ट्रिप्टोफैन सिंथेटेज। ट्रिप्टोफैन सिंथेटेज जो है बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, एमआरएनए साइलेंसिंग का उपयोग पारजीनी पादपों के उत्पादन में किसके प्रतिरोध के लिए किया जाता है? Silencing of mRNA has been used in producing transgenic plants resistance to bollworm, सूत्रकृमि, श्वेत कीट या फिर जीवाणु अंगमारी। तो राइट आंसर होगा नेमेटोडस यानी कि सूत्रकृमि, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सबसे उग्र प्रतिस्पर्धा किसके बीच होती है? Competition is most fierce between.
ये तो आप आसानी से कर लेंगे क्योंकि ये आपके दैनिक जीवन में भी लागू होता है। आपका जो सर्कल है, आपके स्टडी का जो सर्कल है, आपके कंपटीशन का जो सर्कल है, उसी पर ही लागू होता है। सबसे ज़्यादा प्रतिस्पर्धा यानी कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कंपटीशन किन के बीच होता है? तो हाईएस्ट कंपटीशन उन्हीं के बीच होता है जो एक ही पर्यावरण में दो या दो से अधिक समीप संबंधी प्रजातियां होती है। देखिए अब मान के चलिए ये पूरा का पूरा अपना सर्कल है, अपने स्टूडेंट्स का सर्कल है। यहाँ पर मान के चलिए एक तरफ जेई के स्टूडेंट है, एक तरफ NEET के स्टूडेंट है, ठीक है। तो NEET और जेई के स्टूडेंट्स में तो कंपटीशन नहीं होगा ना, क्योंकि जेई के स्टूडेंट अपनी इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं, लेकिन NEET के स्टूडेंट अपनी मेडिकल की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो इन दोनों के बीच कंपटीशन की संभावना क्या होगी? बिल्कुल ही जीरो। लेकिन वहीं अगर देखें कि ये पूरा का पूरा स्टूडेंट का मटेरियल है, एक स्टूडेंट NEET की तैयारी कर रहा है, दूसरा भी NEET की तैयारी कर रहा है, लेकिन सीट सिर्फ एक है, तो इन दोनों के बीच कंपटीशन क्या होगा? ज़्यादा होगा, ठीक है। तो यही यही उन्होंने यहीं पर भी बोला है कि एक ही पर्यावरण में दो या दो से अधिक समीप संबंधी प्रजातियां, two or more closely related species in the same environment, एक ही एनवायरनमेंट में दो या दो से अधिक संबंधित प्रजातियां, यानी कि दोनों से संबंधित हैं, क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। उम्मीद करता हूं अच्छे तरीके से आपको समझ में आया होगा। उप अंतस्थ गुणसूत्र बिंदु के साथ एक गुणसूत्र डैश होता है। एक chromosome with sub terminal centromere is dash. अगर केंद्रीय, एक्रोसेंट्रिक, एसेंट्रिक, मेटासेंट्रिक या फिर टेलोसेंट्रिक। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अगर केंद्रीय यानी कि एक्रोसेंट्रिक। एक गुणसूत्र में दो अर्ध गुणसूत्र होते हैं जो कि एक ही बिंदु पर जुड़े रहते हैं, जिससे कि जिस बिंदु को गुणसूत्र बिंदु कहा जाता है। उसी में आपको पूछा गया है कि अब उप अंतस्थ गुणसूत्र बिंदु के साथ एक गुणसूत्र डैश होता है, तो क्या होता है? एक्रोसेंट्रिक होता है, अगर केंद्रीय होता है। अगला प्रश्न, एक नर के प्राथमिक लैंगिक अंग में निम्नलिखित में से कितनी संरचनाएं पाई जाती हैं? How many of the following structure are found in the primary sex organ of a male? Number एक, the network of small tubules, number B Leydig cells, number C blood vessels and number D seminiferous tubules. एक, दो या फिर तीन या फिर चार। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चार।
चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्न में से कौन एक प्रकृति वैज्ञानिक नहीं है? Who among the following is not a naturalist? Darwin, Malthus, Wallace या फिर ऑल ऑफ द अबव। अगर एक एक वैज्ञानिक के बारे में आपको पता है तो आप आसानी से इसका आंसर दे देंगे। डार्विन तो आप बच्चा बच्चा जानता है यार डार्विन को तो। तो इसका राइट आंसर होगा माल्थस। माल्थस ने समष्टि के सिद्धांत का प्रस्ताव दिया था, जिसने, जिससे क्या हुआ था कि डार्विन ने जो प्रकृति वर्ण का सिद्धांत दिया था ना, उसके दौरान कई मुद्दों पर पुनर्विचार करना शुरू किया गया था माल्थस के सिद्धांत के, माल्थस ने जो समष्टि के सिद्धांत दिया था उसी के बेसिस पर। ठीक है गाइस, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी वाहिनी या फिर वाहिनियाएं शुक्राणु और शुक्रिय प्लाज्मा के परिवहन में मदद करती हैं? Which of the following duct या फिर ducts helps in the transportation of sperm and seminal plasma? All of the above यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट होगा। चलिए अगला प्रश्न, कवक वर्गीकरण का आधार निम्नलिखित में से कौन सा है? Which of the following from the basis of fungal classification? The morphology of the mycelium, mode of spore formation, fruiting body या फिर all of the above. तो ऑल ऑफ द अबव इसका बिल्कुल राइट हो, ऑप्शन होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन मानव अपरा का स्त्रवण उत्पाद नहीं है? Which of the following hormones is not a secretion product of the human placenta? Human chorionic gonadotropin, prolactin, estrogen या फिर प्रोजेस्ट्रॉन। तो इसका राइट आंसर होगा प्रोलैक्टिन, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन मृत कोशिकाओं से बना है? Which of the following is made up of dead cells? काक, फिल्म, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट होगा। काक जो है वो मृत कोशिकाओं यानी कि डेड सेल्स से बना है, इसे हम कॉर्क भी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट है कि हाइपोथैलेमस द्वारा निम्नलिखित में से कितने हार्मोन का संश्लेषण किया जाता है? How many of the following hormones are synthesized by the hypothalamus? Two, three, six या फिर वन।
ऑप्शन नंबर ए टू। ठीक है, दिए गए छह हार्मोन हैं जिनमें से चार हाइपोथैलेमस द्वारा संश्लेषित किए जाते हैं। वृद्धि हार्मोन, वृद्धि हार्मोन मुक्तकारी हार्मोन हो गया, प्रोलैक्टिन निरोधात्मक हार्मोन, उसके अलावा एफएसएच हो गया और एलएच हो गया, और थायराइड प्रेरक हार्मोन टीएसएच थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित किए जाते हैं। जबकि जो एल्डोस्टेरोन है उसके द्वारा एक जो मिनरलोकॉर्टिकॉइड है जो कि अर्धिवृक्क ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है, हाइपोथैलेमिक ग्लैंड। चलिए अगला प्रश्न, ए से डी को आपको पढ़ना है और जो करेक्ट ऑप्शन है उसको चूज करना है। लेंदी क्वेश्चन है, आराम से पढ़िए और इसका आंसर दीजिएगा। इस क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो ए, बी और डी, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ये सारे के सारे करेक्ट है। ऑप्शन नंबर सी जो दिया गया है वो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है आपके लिए, अगर पीयूषिका से एलएच और एफएसएच का स्राव किसके द्वारा उद्दीपित होता है? The LH and FSH secretion from the anterior pituitary is stimulated by the, इसका ऑप्शन होगा option number A gonadotropin releasing hormone. Gonadotropin मुक्तकारी हार्मोन जो है इसका बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एकाइनोडर्म जीवन चक्र का एक लक्षण नहीं है? Which of the following is not a character of the echinoderm life cycle? Echinoderm life cycle. तो ऑप्शन नंबर सी जो है असममित, वो बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। चलिए आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, आपको गलत स्टेटमेंट को चूज करना है इनमें से A B C and D में से। ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल इसकी रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगी, बाकी ए बी एंड सी जो है बिल्कुल इसकी राइट हो गई। ठीक है, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा आमतौर पर द्विबीजपत्री तने में उपस्थित होता है लेकिन एक बीजपत्री तने में उपस्थित नहीं होता? Which of the following is generally present in dicot stem but absent in monocot stem?
तो ऑप्शन नंबर डी आपको दिया गया है, ऑप्शन नंबर चार को छोड़कर सारे, जो बाह्य त्वचा है एपिडर्मिस, इसको छोड़कर सारे के सारे जो है द्विबीजपत्री तने में होते हैं, मोनोकोट में डीको डाइकोट में होते हैं लेकिन मोनोकोट में नहीं होते। सो गाइज़ ये था आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ सेशन काफ़ी हद तक आप सभी को पसंद आया होगा। सो गाइज़ अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस एंड डिटेल्स आगे भी इस सेशन पर आप सभी को मिल सके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.